बच्चो आज हम किसी वास्त्विक फलन रियल वेलूट फंक्शन वाइज उकल टू एफएक्स पोलते हैं इसको वाइज उकल टू एफएक्स एक रियल वेलूट फंक्शन है इसके डोमेन याने प्रांथ एक्स के किसी बिंदू पर इस फंक्शन की आउकलनियता याने डिफ्रेंशिबिर्टी का हम अध्यन करने जा रहे हैं तो बच्चो निश्चित रुप से आपको ये मालूम है कि किसी फलन के ग्राप को यदि हम खीशते हैं और उस पर खीची गई इस पर सरेखा की जो प्रवणता होता है उस बिंदू पर उस फंक्शन की का आउकल गुडांक डिफ्रेंशियल कॉफिशन कहलाता है कि जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं कि एक वक्र है एक फंक्शन है रियल विल्ड फंक्शन है जैसे कि मैंने बताया y is equal to fx और निश्चित रुप से हम स्क्रीन पर देख रहे हैं कि इसका एक ग्राफ है y is equal to fx रियल विल्ड फंक्शन का और एक कोई छेदक रेखा ह एल तो कोई भी छेदक रेखा किसी भी वक्र को दो बिंदू पर प्रतिशेद करती है आप इसकी पर देख रहे हैं ए और बी पर वो इंट्रेसेक्ट कर रही है उस वक्र को उस फलन के का जो ग्राफ खीचा हमने उसे जो वक्र प्राप्त हुआ उसको एक छेदक रेखा एल जो है वो दो बिंदू A और B पर कट कर रही है A के निर्दशांक मैं X1 आफ आप X1 कह रहा हूं B बिंदू के निर्दशांक आप इसकी पर देख रहे हैं X Fx है X is equal to X पर है जैसे कि D में देख रहा है X is equal to X और C point पर देख रहा है आपको X is equal to X1 तो अब बच्चों विचार करि तो पहले तो हम विचार करने की छेदक रेखा जो A B है L है उसकी प्रवणता क्या होगी तो एक त्रिभूज आप इसकी पर देख रहे हैं A B M और यदि मैं इस त्रिभूज A B M में 10 ठीटा बराबर कहता हूं तो आपको दिख रहा है इसकी लंब बटे आधार होता है तो ल इसकी पर आप ध्यान से देखें कि B D में से हम M D को माइनस कर देंगे याने B M के जगे हम B D माइनस M D लिख रहे हैं और बटे आधार A M के जगे A M के बरावर C D आपको इसकी पर नजा रहा है ग्राफ में नजा रहा है तो बच्चो B D की वेलू आप ग्राफ में देखिए में ध्यान से F X है मैंने D पॉइंट को X बरावर X माना है जानमूस से ताकि मैं आपको उसके आउकल गुडांग को ठीक से समझा सकूँ और M D की जो वेलू होगी वो F of X1 होगी जो A C के इकवल है M D आप ग्राफ में ध्यान से देखिए कि A C बरावर M D है और A C की जी और नीचे जो C D है वो निशीत रुप से X में से X को माइनस को माइनस करेंगे तो C D की वेलू X माइनस X 1 है यहने छेदर रख रखा L की जो प्रवरता है ग्रेडियन्ट है वो 10 ठीटा बराबर आपको इसकीन पर नज़र आ रहा है B M बटे M और B D B M को मैं लिख रहा हूं B C D माइनस M D बटे C D और उसको कैलकुलेट करके आपको इसकीन पर दिखाया जा रहा है F X माइनस F आफ X 1 अपॉन X माइनस X 1 अब बच्चो थोड़ा सा विचार करिए कि यह जो छेदक रेखा है इस पर स्रेखा में कब बदलेगी यह इस पर स्रेखा में तभी बदल सकती है जब A बिन दू B की तरफ अगरसर हो रहा हो तो धीरे भी एक दूसरे के नजदीक आते जाएंगे आप इसकीन पर भी देखिए A और B एक दूसरे के नजदीक आते जाएंगे और वो जब कॉन साइट हो जाएंगे एक बिन्दू में बदल जाएंगे यानि A बिंदू B बिंदू के कॉंसाइट संपाती हो जाएगा तो बिंदू P हो जाएगा और वह छेदक रेखा L इस पर सरेखा में बदल जाएगी अब इस इस पर सरेखा की प्रवनता ही उस बिंदू पर वो बिंदू क्या है P पॉइंट का जो X कोडिनेट आपको स्क्रीन पर दिख रहा है X बरावर A यानि वो A और B एक दूसरे के संपाती होकर P पर कॉंसाइट हो जाएगे और वह छेदक रेखा L इस पर सरेखा T में बदल जाएगी जैसा कि आप ग्राप में देख रहे हैं इस छेदक रेखा जो इस पर सरेखा में बदल गई है उसकी प्रवणता ही उस बिंदू पर डिफरेंशेल कोफिशेंट होगा उस फलन का यानि एब डैस बराबर लिमिट एक्स टेंडिंग टू A F of X1 minus F of A upon X minus A ये बिंदू P पर खीची गई इस परसरेखा की प्रवणता को पर दोवाशीत कर रहा है जिसको हम फिर से ध्यान से देख लिजिए उस इस परसरेखा जो छेदक रेखाया है इस परसरेखा में बदल गई है उसका जो बिंदू P है जिसका X coordinate X बराबर A है X बराबर A पर इस परसरेखा T की जो प्रवणता है वो F dash A is equal to limit X standing to A F of X minus F of A upon X minus A से हम लिख सकते हैं तो बच्चों आप समझ गए हैं कि ये जो छेदक रेखा है वो छेदक रेखा इस परसरेखा में बदलती है और इस परसरेखा की प्रवणता ही उस बिंदू P पर खीची गई इस परसरेखा की जो प्रवणता है वही उस बिंदू पर उस फलन का आउकल गुडांग होगा differential coefficient होगा